अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सबके सब जो हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज जो physics का टॉपिक हमारे सामने है उसका नाम है vernier कैलिपर। आ, तो पहला सवाल तो ये पैदा होता है कि सर vernier कैलिपर दिखता कैसे, कैसा होता है? तो अगर दिखने की बात करूँ तो आपकी किताब के अंदर तो भाई ये ऐसा दिखता है, ठीक है, लेकिन अगर नेट से एक पिक्चर निकालूँ तो ये ऐसा भी दिख सकता है, ठीक है। और इसके साथ खास बात क्या है कि ये इंस्ट्रूमेंट बहुत पुराना है। जब मैं स्लाइड बना रहा था तो मुझे पढ़कर काफ़ी हैरानी भी हुई, फिर अच्छा भी लगा कि ये इंस्ट्रूमेंट जो है एक फ्रेंच मैथमेटिशियन था पार vernier, उसने 1631 यानी 1631 के अंदर इन्वेंट या बनाया था, ईजाद किया था। तो 1631, 1731, ग्यारह, 1831, फिर 1931, अभी इंशाल्लाह 2031 भी आएगा। तो ये काफ़ी पुराना है और ये बात एक ख़ास है। इसके अलावा आजकल इस vernier कैलिपर को थोड़ा सा लेटेस्ट बना दिया गया, डिजिटल vernier कैलिपर वो भी मार्केट में अवेलेबल है, वो भी आप बाय कर सकते हो मुख्तलिफ चीज़ों के इंटरनल और एक्सटर्नल डायमीटर मालूम करने के लिए। खैर दिखने के लिहाज से जो है आपको पता चल गया vernier कैलिपर कैसा होता है। एक एल शेप का होता है, तीनों के अंदर देखें तो ऐसे करके ऐसे एल है, अगर पिछले में भी देखूँ ये भी एल शेप है, और इसके अलावा इसमें देखूँ तो ये भी एल शेप है। तो एक बात याद रखिएगा vernier कैलिपर एल शेप का होता है और एक मेटल का बना हुआ होता है, ठीक है, और डिजिटल टाइप जो है इसकी लेटेस्ट फॉर्म है। इसके अलावा आगे इसकी डेफिनेशन के ऊपर बात करें तो अब यानी कि what is vernier caliper, कि एक्चुअली vernier कैलिपर कहते किसको हैं, ये तो पता चल गया दिखता कैसे है। अब अगला सवाल कहते किसको हैं, तो vernier कैलिपर जो है एक मेजरिंग डिवाइस है, एक ऐसी डिवाइस है जिससे किसी भी चीज़ को नापा जा सकता है। मिसाल के तौर पर आप ये समझ लीजिए कि दो पॉइंट्स है, दो पॉइंट्स के दरमियान फासला या डिस्टेंस को मेजर करने के लिए vernier कैलिपर का इस्तेमाल किया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे सर ये तो थोड़ी सी अजीब सी बात है, ऐसा तो स्केल के अंदर होता है। तो स्केल के अंदर जो फंक्शन होता है वैसा ही फंक्शन कुछ इसके अंदर भी होता है, लेकिन प्रोसीजर अलग होता है। स्केल की, स्केल के अंदर और इसके अंदर काफ़ी फ़र्क है, वीडियो में आगे चलोगे तो आपको पता चलेगा। लेकिन vernier कैलिपर के हवाले से आपको एक बात जहन में ये रखनी है कि ये एक मेजरिंग डिवाइस है, और सेकंड चीज़ ये आपने माइंड में रखनी है कि दो पॉइंट्स के दरमियान का जो डिस्टेंस है एक्चुअली में मेजर ये वही करता है, बस अलग तरीके से करता है, इस, इसकी स्पेसिफिकेशन अलग है, कैसे वो वीडियो में आगे चल के आपको समझ में आएगा। तो नीचे क्या लिखा हुआ है कि vernier caliper is a measuring instrument which can make inside, outside और डेप्थ मेजरमेंट्स। वही बात, आ, अब ये इसकी ऑफिशियल और ज़्यादा डिटेल डेफिनेशन बता रही है कि vernier कैलिपर एक ऐसा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है जिसकी मदद से हम किसी भी चीज़ की इंटरनल यानी इनसाइड से किसी भी चीज़ को मेजर कर सकते हैं, किसी भी चीज़ को बाहर बैरूनी हिस्सा जो होता है, बाहर वाला हिस्सा होता है उसको भी मेजर कर सकते हैं, और थोड़ी सी डेप्थ जो होती है चीज़ों की वो भी मेजर कर सकते हैं। कैसे वो भी आपको आगे पता चलेगा। तो इस स्लाइड से हमें क्या पता चला, ये पता चल गया कि vernier कैलिपर क्या होता है, ठीक है, और ये क्या करता है। अब सवाल एक और पैदा होता है कि वाई यूज़ vernier कैलिपर, कि vernier कैलिपर क्यों इस्तेमाल करते हैं हम। अगर क्यों इस्तेमाल करने के ऊपर बात करें तो अब आपको और अच्छे से समझ में आएगा। The accuracy obtained in measurements using a metre rule is up to 1 millimetre.
कि अगर यानी कि वन मिली फॉर एग्जांपल एक चीज़ है उसको आपने ज़्यादा एक्यूरेट मेज़र करना है, ठीक है, और तो उसके लिए स्केल इस्तेमाल नहीं होता है, बिकॉज़ स्केल जो फुट्टा पैमाना होता है उसकी जो मिनिमम जो मेजरमेंट्स है आप किसी भी चीज़ को मेजर कर सकते हो वो वन मिलीमीटर तक मेजर कर सकते हो, लेकिन वन मिलीमीटर से ज़्यादा डिटेल अगर किसी चीज़ की हो तो उसको हासिल करने के लिए हम vernier कैलिपर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। आगे पिक्चर है, इसमें और भी अच्छे से समझ में आएगा, बस सब्र रखिए, ध्यान से सुनिए, आपको सब कुछ समझ में आता जाएगा। आगे क्या लिखा हुआ है कि however an accuracy greater than one millimetre can be obtained by using some other instrument such as a vernier caliper. Yes, वही बात जो मैंने अभी की कि वन मिलीमीटर वन मिलीमीटर से ज़्यादा की एक्यूरेसी जब हमें चाहिए होती है ना तो कुछ इंस्ट्रूमेंट्स इस्तेमाल करते हैं, जैसे स्क्रू गेज हो गया और vernier कैलिपर हो गया, तो uh, इस उन्हीं में से ये एक होता है, ठीक है। तो अब आपसे कोई पूछे कि भाई vernier कैलिपर को हम क्यों इस्तेमाल करते हैं, तो आप उनको फटाफट ये जवाब दीजिएगा कि जब भी हमें वन मिलीमीटर से ज़्यादा एक्यूरेसी किसी भी चीज़ की मेज़र करनी हो तो हमें जिन इंस्ट्रूमेंट्स का इस्तेमाल करना पड़ता है उनमें से vernier कैलिपर एक है। अब अब मैं आपको बताऊंगा कि फुट्टे और vernier कैलिपर में क्या फ़र्क है और कैसे हम वन मिलीमीटर से ज़्यादा एक्यूरेसी हासिल करते हैं इसके थ्रू। कोशिश करूंगा समझाने की, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड तो नहीं, लेकिन मैक्सिमम मैक्सिमम आगे तक आपको ले जाऊंगा कि समझ में आपको आ जाए कि the accuracy obtained in measurements, ये, ये तो यानी कि जो फुट्टा होता है, स्केल होता है, जो, जो कि पिक्चर में नज़र आ रहा है, अब आपको पता भी चल रहा होगा कि ये सेंटीमीटर का है, यानी कि एक सेंटीमीटर में, यानी कि ये एक सेंटीमीटर नीचे वाले जो फुट स्केल है ना, ये सेंटीमीटर को शो कर रहा है, ऊपर वाला जो है वो मिलीमीटर को शो कर रहा है, यहाँ पे लिखा भी हुआ है। तो एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर होते हैं। तो अगर आप देखें इस स्केल की मदद से हम कोई भी चीज़ मेज़र करेंगे, सबसे पहले तो वो स्ट्रेट मेज़र करेंगे, जैसे कि लाइन हो गई, और मेजरमेंट यानी कि सबसे पहली लाइन क्या है वन मिलीमीटर, यहाँ से कोई चीज़ यहाँ तक होगी two millimetre, three millimetre, four millimetre, five millimetre, ऐसे यानी कि वन बाय वन। अगर इससे अगर फॉर एग्जांपल अब ये फीदर से कहानी समझाने की कोशिश करता हूँ, अगर ये फीदर यहाँ से यानी वन सेंटीमीटर से शुरू होता है, ठीक है, और ये आ, यहाँ पे यहाँ तक आता है, अभी तो ये एक्यूरेटली थर्टी से पीछे ट्वेंटी नाइन के बिल्कुल ऊपर है, लेकिन अब आपने एज्यूम करना है इसको समझने के लिए कि अगर ये फीदर इससे थोड़ा सा आगे होता, यानी कि थर्टी और ट्वेंटी नाइन के दरमियान में होता, तो ऐसे में ये स्केल नकारा हो जाता, ये ये करीब तर तो आपको बता देता इतना लंबा है, लेकिन एक्यूरेटली आपको नहीं बता सकता था। तो इस इस पिक्चर से आपको क्या समझना है, vernier कैलिपर को नहीं समझना, इस पिक्चर से आपको ये समझना है कि कैसे एक्यूरेटली हम मेज़र करते हैं या फिर ज़्यादा एक्यूरेसी की तरफ जाते हैं, ठीक है। तो ऐसी तमाम चीज़ें जिनको हम स्केल की मदद से नहीं मेज़र कर सकते हैं, जिनका साइज़, जिनकी बनावट अलग तरह की होती है, तो हम vernier कैलिपर का वहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। तो आई होप ये पिक्चर मैंने इसलिए रखी थी कि आपको थोड़ा सा आइडिया दे सकूँ कि कैसे हम आ, कुछ चीज़ों में पीछे रह जाते हैं स्केल को इस्तेमाल करते हुए, तो तब वजूद आता है vernier कैलिपर का, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे parts and function of vernier caliper का कि कैलिपर के पार्ट्स कौन कौन से होते हैं, पहले इस पर बात कर लेते हैं। तो इसके दो मेन पार्ट्स होते हैं, एक vernier स्केल और एक मेन स्केल। मेन स्केल कौन सा होता है? ये जो बड़ा स्केल नुमा नज़र आ रहा है ना, जिसके ऊपर फिक्स जॉ लिखा हुआ है, बड़ा सारा स्केल, इसे बोलते हैं मेन स्केल। इसके ऊपर सेंटीमीटर के और मिलीमीटर के निशानात लगे होते हैं और इसके ऊपर एक और स्केल होता है जो कि आपको नज़र आ रहा है, जहाँ मेरा कर्सर है, ज़ीरो से टेन डिजिट्स के निशानात इसके अंदर मौजूद होते हैं। और इसकी खास बात vernier स्केल की क्या होती है कि मूवेबल होता है, ये हरकत करता है। जैसे इसके दरमियान में ये सिलेंडर एक रखा हुआ है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने पहले शुरू में बताया था कि दो पॉइंट्स के दरमियान फासला मालूम करने के लिए vernier कैलिपर को इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए इसका डायमीटर एक्चुअली में यहाँ से और यहाँ तक का फासला जो है वही मालूम कर रहे हैं ना, जिसको डायमीटर कहेंगे सिलेंडर का। तो इस तरह से इससे मालूम कर सकते हैं। इसको मालूम करने के लिए क्या करते हैं, जैसे आ, अच्छा थर्ड एक एक इसका पार्ट तो हो गया vernier स्केल, एक हो गया मेन स्केल, और इसके अलावा जाज भी होते हैं। एक होता है फिक्स जाज जो कि आपको ये नज़र आ रहा है, और एक होता है मूवेबल जाज जो कि ये होता है। तो दो जाज इसके नीचे होते हैं जो कि एक्सटर्नल डायमीटर मालूम करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, दो जाज इसके ऊपर होते हैं जो कि इंटरनल डायमीटर मालूम करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। मिसाल के तौर पर कोई पानी की बोतल है और उसको आपने अंदर से मालूम करना है कि कितनी खुली है, इसका जो मुँह है ऊपर वाला, वो ओपनिंग जो है वो कितना डायमीटर है। तो ऐसे में क्या करते हैं कि इसको दोनों को मिला देते हैं, क्लोज कर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल पीछे आपको दिखाऊं और जैसे कि ये नज़र आ रहा है इस वक्त, सबसे पहले क्लोज कर लेते हैं। क्लोज करने के बाद जो है इसके इसके ऊपर बोतल रख लेते हैं। बोतल रखने के बाद इसको थोड़ा सा पीछे करते हैं, जितनी पीछे ये होता है और एक जगह पे आके रुक जाता है, फिर उसके बाद हम रीडिंग नोट कर लेते हैं। इस तरह हमें इंटरनल डायमीटर किसी भी चीज़ का पता चल जाता है। तो I hope आपको पता चल गया होगा main scale, vernier scale, movable jaw, fix jaw, external diameter और इंटरनल डायमीटर। तो ये इसकी हो गई फंक्शनिंग और पार्ट्स ने। तो इसके बाद अब हम बात करेंगे लीस्ट काउंट फार्मूले के ऊपर। तो सबसे पहला सवाल तो ये पैदा होता है कि सर लीस्ट काउंट किसे कहते हैं। तो लीस्ट काउंट का मतलब ये होता है कि किसी भी इंस्ट्रूमेंट के ज़रिए जिससे हम कोई पैमाइश कर रहे होते हैं तो उससे ली जाने वाली जो कम से कम रीडिंग होती है, छोटी से छोटी जो ली जाने वाली पैमाइश होती है उसको बोलते हैं लीस्ट काउंट। मिसाल के तौर पे एक स्केल है, एक फुट्टा है, फुट्टे की मदद से आप कम से कम रीडिंग कितनी मालूम कर सकते हैं, आप वन मिलीमीटर मालूम कर सकते हैं ना। अगर स्केल दिखाता हूँ मैं आपको, मिसाल के तौर पर ये स्केल आपको नज़र आ रहा है, देखिए कम से कम रीडिंग वन मिलीमीटर मालूम कर सकते हैं, तो इस स्केल का लीस्ट काउंट कितना है, वन मिलीमीटर। इसी तरह vernier कैलिपर से जो कम से कम रीडिंग हासिल करेंगे हम वो उसका लीस्ट काउंट कहलाएगा। इसी तरह स्क्रू गेज से जो कम से कम रीडिंग हासिल कर सकते हैं वो उसका स्क्रू गेज, वो स्क्रू गेज का लीस्ट काउंट कहलाएगा। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि सर vernier कैलिपर का लीस्ट काउंट कितना है और कैसे मालूम करते हैं, तो उसके ऊपर बात करते हैं। तो ये हमारे सामने लीस्ट काउंट का फार्मूला है जिसमें क्या लिखा हुआ है कि अगर आप least count of vernier caliper मालूम करना चाहते हैं तो उसका फार्मूला ये है कि smallest reading on main scale, इसको डिवाइड कर देना है number of division on vernier scale के ऊपर। ये याद कर लीजिएगा।
ये आ सकता है आपके एग्ज़ाम्स के अंदर। तो आसान सी बात है कि सबसे पहले मेन स्केल की जो सबसे छोटी रीडिंग है वो लिखनी है और फिर नीचे टोटल जो vernier स्केल के डिवीजन्स हैं, निशानात हैं, वो लिखने हैं। तो सबसे छोटी रीडिंग होती है मेन स्केल की वन मिलीमीटर और जो टोटल डिवीजन्स होती हैं वो आगे पिक्चर में भी दिखा दूँगा, वो होते हैं टेन डिवीजन्स। जैसे इनको तकसीम करेंगे तो 0.1 मिलीमीटर आंसर आ जाएगा। तो least count of vernier caliper कितना होता है? 0.1 मिलीमीटर। यानी आसान लफ्ज़ों में बताऊं तो vernier कैलिपर से हम कम से कम फासला जो है वो मा, जो मालूम करते हैं वो 0.1 मिलीमीटर है। लीस्ट काउंट को शॉर्ट टर्म में एलसी के नाम से भी जाना जाता है और मिलीमीटर को अगर सेंटीमीटर में शो करें तो ये लीस्ट काउंट कहलाएगा 0.01 सेंटीमीटर। ठीक है, और जैसे कि पिक्चर की मदद से मैंने बताया था कि मैं दिखाता हूँ, तो ये पिक्चर है, आप देख सकते हैं ज़ीरो से लेकर टेन तक की लाइनें हैं, इसलिए टेन डिवीजन हो गए इसके ऊपर। और इसके अलावा जो मेन स्केल है अगर पीछे की तरफ देखें तो सेंटीमी मिलीमीटर के अंदर है, तो सबसे छोटी मिलीमीटर जो डिवीजन है वो वन मिलीमीटर ही है। तो इस तरह I hope least count का फार्मूला भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और और अब आगे चलें तो अब बात करते हैं ज़ीरो एरर और ज़ीरो करेक्शन के। ये ज़ीरो एरर क्या होता है और ज़ीरो करेक्शन क्या होता है, तो पढ़ते हैं। इसमें वो ये बोल रहा है कि if the zero of the vernier exactly coincide with zero of the main scale then there is no zero error. वो ये बोल रहा है कि जब भी uh, जब भी uh, जो आपका vernier कैलिपर है ना उसके दोनों जॉज आपस में मिले हुए हों और uh, दोनों जॉज मिलने के बाद जो है vernier स्केल का ज़ीरो जो कि जहाँ पे मेरा कर्सर है वो और जो ये मेन स्केल का ज़ीरो है ये ये दोनों लाइनें अगर इकट्ठी एक दूसरे के साथ मिल रही हैं तो ऐसे में आप समझिए जो भी इंस्ट्रूमेंट है आपके हाथ में उसमें कोई ज़ीरो एरर नहीं है। अच्छा, एक और चीज़ सवाल पैदा होता है कि ज़ीरो एरर होता क्या है, इसके ऊपर बात करूँ तो देखिए कोई भी इंस्ट्रूमेंट पड़ा रहता है, फॉर एग्जांपल एक आपने vernier कैलिपर खरीदा और ख़रीदने के बाद अलमारी में रख दिया, तो दो तीन साल गुजरने के बाद बार बार उसको इस्तेमाल करने के बाद होता ऐसे है क्योंकि इसमें लाइनें होती हैं, इसमें अलाइनमेंट होती है आपस में, मूव मूवेबल होती है, तो होता क्या है कि कुछ इंस्ट्रूमेंट्स जो होते हैं वो थोड़े से टेढ़े हो जाते हैं, थोड़े से उनकी एडजस्टमेंट ख़राब हो जाती है, जिसकी वजह से वैल्यूज़ जो है वो थोड़ी सी सही नहीं दे पाते। ठीक है, उसमें टेक्निकल कोई फ़र्क हो जाता है। तो ऐसे में ऐसा vernier कैलिपर जिसके निशानात फॉर एग्जांपल बंद करने पे अगर ये निशानात नहीं मिल रहे तो it's mean कि हमारे vernier कैलिपर जो है वो हंड्रेड परसेंट ठीक नहीं है, उसके अंदर कोई गलती है, तो उस गलती को बोलते हैं ज़ीरो एरर। तो याद रखिएगा zero error of vernier caliper का मतलब क्या होता है, ये होता है कि vernier कैलिपर के अंदर कोई गलती है या नहीं है, अगर है तो उसे बोलेंगे ज़ीरो एरर और उस गलती को ठीक करने को बोलेंगे ज़ीरो करेक्शन। और कैसे पता चलता है ज़ीरो एरर है या नहीं है, vernier स्केल का ज़ीरो और मेन स्केल का ज़ीरो आपस में मिले तो ज़ीरो एरर नहीं है, अगर नहीं मिल रहे तो ज़ीरो एरर है। अब एरर जो होते हैं वो दो किस्म के होते हैं, ठीक है, नेगेटिव एरर और पॉजिटिव एरर। अब सवाल ये पैदा होता है कि सर नेगेटिव एरर क्या होता है और पॉजिटिव एरर क्या होता है, तो सबसे पहले हम पॉजिटिव एरर के ऊपर बात करते हैं कि ये क्या होता है। तो देखिए इंग्लिश आप खुद पढ़ लीजिएगा, लेकिन इसमें जो कहा जा रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ। जब भी vernier कैलिपर को आपस में आप उसको बंद कर देंगे और बंद करने पे आपने देखना क्या है, आपने ज़ीरोज़ को नोट करना है, किसके ज़ीरोज़ को, vernier स्केल जो है उसके ज़ीरो को और जो मेन स्केल है उसके ज़ीरो को। तो जब भी vernier स्केल का ज़ीरो राइट साइड पे होगा, जैसे कि इस पिक्चर में नज़र आ रहा है, किसके राइट साइड पे होगा, मेन स्केल के ज़ीरो के, तो उस वक्त जो उस इंस्ट्रूमेंट में एरर कहलाएगा वो पॉजिटिव एरर कहलाएगा। ठीक है, दोबारा से बता देता हूँ, जब भी vernier स्केल का ज़ीरो दाएँ तरफ होगा, राइट साइड पे होगा मेन स्केल के ज़ीरो के, तो वो एरर पॉजिटिव एरर कहलाएगा। और ऐसे में पॉजिटिव एरर से क्या पता चलता है? पॉजिटिव एरर से ये पता चलता है कि जिस भी इंस्ट्रूमेंट में पॉजिटिव एरर होगा तो हम, तो हमें ये समझना चाहिए कि इस इंस्ट्रूमेंट की मदद से हम कोई भी वैल्यू या किसी भी चीज़ का जो लेंथ या मेजरमेंट मालूम कर रहे हैं तो वो वैल्यू जो है, वो आंसर जो है हमेशा ज़्यादा होगा। क्यों ज़्यादा होगा? क्योंकि पॉजिटिव एरर उसके अंदर है। इसीलिए जब भी पॉजिटिव एरर किसी इंस्ट्रूमेंट में होता है तो उस, उसको, उसकी वैल्यू को करेक्ट करने के लिए हम जितना पॉजिटिव एरर होता है उसको आंसर के अंदर से माइनस कर देते हैं। इसीलिए यहाँ लिखा हुआ है कि ज़ीरो करेक्शन इज़ नेगेटिव। तो याद रखिएगा, जब भी एरर पॉजिटिव होगा तो ज़ीरो करेक्शन करने के लिए हमें क्या करना होगा, वो उस एरर को जो आंसर है उसके अंदर से माइनस कर देंगे। क्यों माइनस कर देंगे? क्योंकि वो ज़्यादा वैल्यू बता रहा है। तो आई होप पॉजिटिव एरर आपको समझ में आ गया, जो थोड़ा बहुत नहीं भी समझ में आया, नेगेटिव को पढ़ेंगे तो उसका उलट है, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। नेगेटिव उसका उलट है, उलट क्या है, इस पिक्चर में थोड़ा सा फ़र्क है, लेकिन आपकी बुक के अंदर यही था तो मैंने मुझे यही उठानी पड़ी, लेकिन आपने एज्यूम करना है। नेगेटिव एरर कब होता है? नेगेटिव एरर उस वक्त होता है जब भी vernier स्केल का ज़ीरो मेन स्केल के ज़ीरो के लेफ्ट तरफ हो, ठीक है, बाएं तरफ हो, ठीक है, राइट साइड पे होगा तो पॉजिटिव एरर होगा, लेफ्ट साइड पे vernier स्केल का ज़ीरो होगा तो वो नेगेटिव एरर होगा। अब जब भी किसी इंस्ट्रूमेंट की नेगेटिव एरर मौजूद होगा तो इसका मतलब ये होगा जब भी उस, आ, उस इंस्ट्रूमेंट को इस्तेमाल करते हुए किसी भी चीज़ की वैल्यू मालूम करेंगे तो वो हमेशा कम हमें वैल्यू बताएगा। क्यों कम बताएगा? क्योंकि उसके अंदर एरर जो था वो नेगेटिव था। तो एक्यूरेट आंसर हासिल करने के लिए हम उस एरर को ज़ीरो करेक्शन को, यानी कि उस एरर को जमा कर देंगे आंसर के अंदर, जो कि कहलाएगी ज़ीरो करेक्शन। इसीलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि नेगेटिव एरर जिस भी इंस्ट्रूमेंट में होता है उसको करेक्ट करने के लिए ज़ीरो करेक्शन हमेशा पॉजिटिव आती है। तो आई होप आसान सी बात थी, आप लोगों को समझ में आ गया होगा पॉजिटिव एरर और नेगेटिव एरर। अगर नहीं समझ में आया दोबारा पीछे से वीडियो करके सुनिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो इसके साथ ही आप लोगों से इजाज़त चाहूँगा। वीडियो काफ़ी मेहनत से मंगा बनाई थी, अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट करिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह आप लोगों से अगली वीडियो के अंदर मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।